हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको Algebraic Expression Exercise 12.3 class seventh का क्वेश्चन नंबर फाइव बता रही हूँ। इससे पहले वाले मैंने कर दिए, क्वेश्चन नाइन तक भी मैंने कर दिया है। जिन्होंने नहीं देखा तो प्लीज़ उसे देखें और शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। देखो यहाँ पे क्वेश्चन दे रखा है, when a equals to zero, b equals to minus one, find the value of the given expressions. ठीक है, कुछ नहीं करना आपको, यहाँ पे वैल्यू सब्सटीट्यूट करनी है। जैसे यहाँ पे लिख रखा है टू, तो टू की जगह पे तो आप टू लिख दो, ए की जगह पे क्या करोगे, ऐसे ब्रैकेट बना के जीरो लिख दो, प्लस टू और बी की वैल्यू कितनी है माइनस वन, तो इसको भी ब्रैकेट में लिख दो। ठीक है, अब टू को जब आप जीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर कितना आएगा आपका जीरो। ठीक है, और यहाँ पर देखो ये प्लस ये माइनस, टू वन जा टू, एक पॉजिटिव इंटीजर है एक नेगेटिव है, और जब हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे अगर एक नंबर नेगेटिव है तो आंसर हमारा नेगेटिव में ही आने वाला है, तो टू वन जा टू ये माइनस टू हो जाएगा। ठीक है, तो इसका आंसर हमारा क्या आ जाएगा माइनस टू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सेकंड बिट में दे रखा है two A square plus B square plus one. यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, टू ए की वैल्यू कितनी है जीरो, तो जीरो का स्क्वायर प्लस बी की वैल्यू कितनी है माइनस वन, तो माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन। ठीक है, अब आप क्या करोगे देखो, जब टू तो ऐसे ही लिखो, जीरो का स्क्वायर तो क्या होगा जीरो ही होगा। अब ये अगर पावर आपकी पॉजिटिव मतलब इवन नंबर में है और नेगेटिव नंबर का आप स्क्वायर कर रहे हो, इवन नंबर है तो आपकी वैल्यू जो है पॉजिटिव आएगी, तो वन का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर भी वन होगा और वन का स्क्वायर करें तो भी वन होगा। ठीक है, अब टू को आप जीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर क्या आएगा जीरो, किसी भी नंबर को जीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर जीरो, और वन प्लस वन कितना हो गया टू, तो आपका आंसर कितना आ गया इसका टू। ठीक है, थर्ड बिट देखो यहाँ दे रखा two A square B plus two A B square plus A B. सबसे पहले काम क्या करेंगे, टू ए की वैल्यू कितनी दे रखी है आपको जीरो, तो जीरो का स्क्वायर और बी की वैल्यू कितनी दे रखी है आपको माइनस वन, या ब्रैकेट में minus one, plus two A की वैल्यू कितनी है जीरो और बी की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है माइनस वन का स्क्वायर। ठीक है, प्लस ए की वैल्यू कितनी है जीरो और बी की वैल्यू कितनी दे रखी है, बी की वैल्यू दे रखी है आपको माइनस वन। ठीक, अब क्या करोगे देखो, जब हम इस टू, टू तो टू ही रहने वाला है, जीरो का स्क्वायर करोगे तो जीरो इंटू माइनस वन। ठीक है, यहाँ पर देखो इसको मैं ऐसे कर देती हूँ, ये टू इंटू जीरो और माइनस वन का स्क्वायर करोगे तो क्या आएगा वन आएगा। ठीक है, यहाँ पर देखो जीरो को माइनस वन से मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर क्या आएगा आपका जीरो आएगा। ठीक है, अब देखो यहाँ पर एक नंबर जीरो आ गया, ये तीनों नंबर हैं, कितने भी नंबर हो अगर बीच में एक जीरो से आपको मल्टीप्लाई करना है तो आंसर तो आपका जीरो ही होने वाला है। यहाँ पर भी एक जीरो आ गया बीच में, ये भी जीरो और ये भी जीरो, तो आपका आंसर क्या हो गया जीरो हो गया। ठीक है, नेक्स्ट देखो यहाँ दे रखा A square plus A B plus two, A की वैल्यू कितनी दे रखी है? ज़ीरो, तो आप ज़ीरो का स्क्वायर करोगे प्लस ए बी, तो ए की वैल्यू तो ज़ीरो है और बी की वैल्यू कितनी है? बी की वैल्यू है आपकी माइनस वन प्लस टू, ठीक है। ज़ीरो का स्क्वायर तो ज़ीरो ही होगा, ज़ीरो इंटू माइनस वन करेंगे तो भी आंसर कितना आने वाला है? ज़ीरो आने वाला है, प्लस टू, तो आपका आंसर कितना हो गया इसका? टू हो गया इसका आंसर। प्लीज़ कम से कम अपने एक फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करो।